बिजनौर में एक शर्णा घटना सामने आई हैं जहां एक 8 साल की मासूम बच्ची को एक दरिंदे ने अपनी हवस का शिकार बनाया और दुशकन की घटना को अंजाम दे डाला घटना उस पक्य हुई जब 8 वर्षिय मासूम बच्ची अपने घर के बाहर खेल रही थी तरसल बिजनौर के सियोरा थाना शेत्र के महला सफियाबाद में एक 24 साल के युवक अतीक ने पडोस में रह रही 8 वर्षिय बच्ची को अपना शिकार बना डाला बच्ची अपने घर के बाहर खेल रही थी तब यारोपी युवक ने बच्ची को टौफी देने के बहाने अपने पास बिला और उसे खेत पर ले गया मासुम बच्ची की चीख पुकार सुनते हैं एक खेत पर काम कर रहे एक ग्रामी महा पहुचे तब तक वह मासुम बच्ची को रोता बिलगता छोड़ कर फरा हो गया था परिचनों ने थाने पहुचकर युवक अतीक के खिलाफ थाने में दुशकर्म का मुकर्मा दर्स कराया पलस में मामले को गंभीर तासे लेते हुए अतीक को गिरफदार कर जेल भेज दिया कल एक आठ वर्षे बच्ची के साथ दुशकर्म करके एक युवक भाग गया था पुलिस टीमी 24 गंटे के बीतर घटना खुलासे करते हुए युवक को गिरासिक में दे लिया है वैधाने कारवई करते हैं उसे जेल भेजा है